So hello guys, welcome to my YouTube channel Ritik technical support. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे वीवो फ़ोन अगर आप लोग यूज़ करते हैं तो जो आपके फ़ोन में ईमेल आईडी है वही ईमेल आईडी किसी दूसरे फ़ोन में भी लॉगिन है, तो कैसे आप अपने ही वीवो के फ़ोन से दूसरे के फ़ोन का जीमेल आईडी जो भी आपके फ़ोन में लॉगिन है उसे लॉग आउट करेंगे, वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। ओके, अब वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। तो यहाँ पे फर्स्ट ऑफ ऑल आपको अपना इंटरनेट को ऑन करना पड़ेगा। देन आपको जाना है अपने वीवो फ़ोन की सेटिंग्स में, ठीक है। अब सेटिंग्स में जाने के बाद जो है हम क्लिक करेंगे, स्क्रॉल करेंगे, गूगल पे क्लिक करते हैं, manage your account, Google account पे क्लिक करते हैं और गेट स्टार्टेड पे क्लिक करेंगे हम लोग। इस टाइप का आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा। ऊपर जो आपको ऑप्शन मिलता है स्लाइड करने का, सिंपल आप इसको स्लाइड करके सिक्योरिटी पे लाते हैं। देन हम थोड़ा स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा यूअर डिवाइसेस। तो अभी तो फ़िलहाल हमारे फ़ोन में सिर्फ ये जो ईमेल आईडी है सिर्फ हमारे फ़ोन में ही लॉगिन है, बट अगर दूसरे फ़ोन में लॉगिन होगा तो यहीं पे आपको शो करेगा। डायरेक्ट आप यहाँ पे लॉग आउट का ऑप्शन मिलता है, आप लोग डायरेक्टली यहाँ से लॉग आउट कर सकते हैं, ठीक है। सो, ये सबसे आसान तरीका है। आई होप आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.